Now probability class 10th exercise 15.1. In our previous videos on this chapter, uh, we have already discussed question number 1 to 12 and question number 13. In second videos question number 13 to 21. Now in this video we will discuss remaining question, uh, question number 22, question number 22 to question number 25. ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 22 इंपॉर्टेंट है। इसमें क्वेश्चन में ये गिवन है कि when two dice are thrown, जब दो डाई फेंकते हैं, लूडो की दो डाइस है और उसको पेयर ऑफ डाई भी बोलते हैं, तो 36 केस बनते हैं। 1 1 1 2 1 3 से लेके 1 6 तक, 2 1 2 2 2 3 से लेके 2 6 तक, 3 1 3 2 3 3 से लेके 3 6 तक, 4 1 4 2 4 3 4 4 6 तक, 5 1 5 2 5 3 से लेके 5 6 तक, 6 1 6 2 6 3 से लेके 6 6 तक। तो ये 36 केस बनते हैं। और उसने ये कहा है कि एक फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, आपको probability फिलअप करनी है उसमें। तो देखो जो मिनिमम सम होता है, दो डाई फेंकते हैं, जब ये दो डाइज फेंकेंगे ऐसे करके, जो डाइज होती हैं दो क्यूबिकल होती है ना, वो दो डाइस, ये दो डाइस हैं, ठीक है। तो अगर दो डाइस फेंकते हैं तो दोनों पे जो मिनिमम सम होता है, इस पे 1 और इस पे 1, मिनिमम सम होता है 2, और मैक्सिमम सम क्या होगा, एक पे 6 और दूसरे पे भी 6, मैक्सिमम सम क्या होगा 12। मिनिमम सम होता है 2, मैक्सिमम होता है 12, 2 से लेके 12 तक होता है सम। तो 2 जो होता है, 2 सिर्फ फेवरेबल आउटकम 1 1 ही है, ये रहा 2 1 1, तो वन बाय थर्टी सिक्स हो जाएगा। probability क्या होगा, one by thirty six. Total 36 होते हैं ना। 3 जो है सम 3, सम का मतलब दोनों डाइस पे, sum of number on 2 dice, 3 यानी 1 2 और 2 1, 1 2 और दोनों डाई पे, पहले डाई पे एक दूसरे पे 2 आ सकता है, या पहले पे 2 दूसरे पे 1, तो two by thirty six, two by thirty six, two by thirty six. Now 4 1 3 3 1 और 2 2, तो थ्री बाई थर्टी सिक्स, तीन फेवरेबल आउटकम है, टोटल 36 होते हैं, ये 36 है ना टोटल, तो three by thirty six. 5 sum 5, 1 4 4 1 2 3 3 2, 4 हैं ये, तो four by thirty six. Six में 1 5 5 1 2 4 4 2 6, सम 6 आना चाहिए। 1 5 का मतलब 5 और 1 6 हो जाएगा ना, 5 और 1 6, 2 4 का मतलब 4 और 2 6 हो जाएगा, 4 प्लस 2 6 3 3, 3 प्लस 3 6, तो फाइव बाई थर्टी सिक्स। और सेवन, सम सेवन होना चाहिए, तो 3 4 4 3, 3 प्लस 4 7, 4 प्लस 3 7, 2 5 5 2 1 6 और 6 1, इसका 6 सैम्पल स्पेस है, सिक्स बाई थर्टी सिक्स। 8 सम 8 2 6 6 2, 6 और 2 8, दो और छः भी आठ, तीन और पाँच आठ, पाँच और तीन आठ, चार और चार पाँच है तो five by thirty six, nine sum nine, five plus four nine, five four three six six three, ये हो सकता है four by thirty six, ten five five four six और six four, six plus four ten, four plus six भी टेन है, तो तीन ही सैंपल वो फेवरेबल आउटकम है, थ्री बाई थर्टी सिक्स। तो देखो इलेवन है, इलेवन सम होना चाहिए, दो डाइस पे सम, ठीक है, दो डाइस का सम क्या होना चाहिए, इलेवन। ये दो डाई है इस तरीके से, मतलब एक पे पाँच आ जाए, दूसरे पे छः आ जाए, या इस पे हो सकता है इस पे छः आ जाए, इस पे पाँच आ जाए, तो यही दो पॉसिबल केस होते हैं। तो ये टू बाई थर्टी सिक्स और ट्वेल्व तो सिर्फ एक ही होता है, दोनों पे छः आ जाए, दोनों डाई पे, वन बाई थर्टी सिक्स। तो यही करना है इसके अंदर, सम बोला हुआ है, मिनिमम सम होता है टू और मैक्सिमम सम होता है ट्वेल्व। मिनिमम सम होता है टू और मैक्सिमम, पहले वन से लेके देखो इसमें ध्यान से, वन से लेके पहले वन, वन जो है ऊपर देखो न्यूमरेटर में वन से लेके जो है पहले सिक्स तक जाता है, ये रहा one two three four five six, six तक गया, फिर सिक्स से कम होता चला जाएगा, five four three two one, है ना, तो पहले सिक्स तक जाएगा, फिर सिक्स से कम होता चला जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड, इसमें ये बोला हुआ है कि, आ, coin is toss three times, three coin को टॉस किया गया, तो तीन कॉइन है तो आठ बनेंगे। फॉर्मूला ये था टू की पावर थ्री। सैम्पल स्पेस अगर पहली वीडियो देखिए तो उसमें क्लियरली दिया हुआ है, आठ ही बनते हैं, तीनों कॉइन पे head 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 tail, head tail head, इस टेल को यहाँ ले आओ, ठीक है, फिर ये वाला टेल फिर इधर आ जाएगा, यहाँ पे tail double head, double tail head, tail head tail, head double tail और ट्रिपल टेल। अब देखो इसने ये कहा है कि हनीफ जो है वो कब जीतता है, जब या तो तीनों हेड आ जाएं या तीनों पे टेल आ जाए, तीनों कॉइन पे, वो तब जीत जाता है। तीनों पे हेड आए या तीनों पे टेल आए तब वो जीत जाएगा, अदरवाइज लूज। तो देखो ये दो हटा दो इसमें से, ट्रिपल टेल और ट्रिपल हेड पे तो जीत जाता है, क्योंकि probability बोला हुआ है कि what is the probability Hanif will lose, तो हनीफ जब भी लूज होगा ना, जब ये छः फेवरेबल आउटकम होंगे, तीनों पे हेड आया तब जीत जाएगा, या तीनों पे टेल आया तो जीत जाएगा वो। तीनों पे हेड आया, तीनों, तीनों कॉइन पे हेड आया तो वो जीत जाएगा, और तीनों पे अगर टेल आया तब भी वो जीत जाएगा। बट probability पूछी हुई है लूज़, हारने की, तो हारता कब, कब हारेगा, जब इन दोनों में से ना आए कुछ, ठीक है। तो फिर छः है, छः केसेस हैं, सिक्स अपॉन एट, टोटल छः है, ये छः है टोटल, ये टोटल छः हैं, बाकी इन दोनों को तो हमने हटा ही दिया, इसको और इसको हटा दिया क्योंकि इस पर तो जीत जाता है वो। तो six by eight, three by four आ जाएगा। Next question number, a die is thrown twice, दो बार फेंका है, छत्तीस बनेंगे। अभी पहला ही क्वेश्चन हमने ट्वेंटी टू क्वेश्चन किया था। दो पार्ट है, five will not come up either time, पाँच नहीं आएगी कभी भी। आइदर का मतलब एक बार भी या दोनों बार भी। तो one five, two five, three five, four five, five five, six five, और फिर इसको उल्टा कर दो, five one, five two, five three, five four, five six. तो ये ग्यारह केस ऐसे हैं जिसमें पाँच आ रहा है, एक बार या दो बार, दोनों पे भी पाँच आ सकता है। तो ग्यारह, छत्तीस में से ग्यारह माइनस करो, पच्चीस केस ऐसे होंगे जिसमें पाँच एक भी बार नहीं आएगा। Five will not come either, तो twenty five upon thirty six आ जाएगा। Five will not come up, twenty five upon thirty six. Second में ये बोला हुआ है five will come at least one, पाँच जो है कम से कम एक बार आए, कम से कम एक, एटलीस्ट का मतलब कम से कम एक, एक से ज़्यादा दो बार भी आ सकता है, दोनों पे पाँच आ सकते हैं, ऐसे भी आ सकता है दोनों पे पाँच। तो ग्यारह केस होंगे, अभी तो ऊपर करा रखा यही है, एक बार पाँच या दो बार पाँच। इलेवन बाय थर्टी सिक्स आ गया, eleven by thirty six. Question number twenty five, first argument is not correct because उसमें वन बाई थ्री दिया हुआ है, क्वेश्चन में वन बाई थ्री दिया जबकि इसमें चार बनते हैं। जब दो कॉइन टॉस करते हैं, double head, head tail, tail head या डबल टेल, ये बनता है। जब दो कॉइन टॉस करते हैं तो डबल हेड, दोनों पे हेड, दोनों पे टेल, या एक पे हेड टेल या टेल हेड दूसरे पे, दो कॉइन में चार बनते हैं। तो बट क्वेश्चन में वन बाई थ्री दिया हुआ है तो इनकरेक्ट आर्ग्यूमेंट है। सेकंड वाला करेक्ट है कि जब हम एक डाई को फेंकते हैं तो ये छः नंबर होते हैं, one two three four five, जिसमें से वन थ्री फाइव ऑड है, टू फोर सिक्स इवन है, तो ये दोनों इक्वली लाइक हैं, ठीक है, दोनों के बराबर बराबर चांस हैं। तो this correct, both the outcomes are equally like. Second वाला आर्ग्यूमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो your, uh, exercise, your chapter fifth probability from N C E R T is now completed. I will send some extra question on this, uh, chapter, on this, uh, topic probability. Try to understand this, uh, all these videos. तीन वीडियोस डाली है मैंने probability की, तीनों की तीनों देखो और एक्सरसाइज करो, और इसके एक्स्ट्रा क्वेश्चन जो, uh, मैं, uh, तुम्हें सेंड करूँगा, I will send to you some extra question, ठीक है। तो इसमें इतना ही है। Thank you very much.